तो hello everyone, welcome back to the channel Web4Click. और आज हम बात करने वाले हैं Animation में audio के बारे में, और साथ में ही देखेंगे किस तरीके से हम Blender में अपनी बनाई हुई audio को कैरेक्टर में इस्तेमाल करते हैं और किस तरीके से कैरेक्टर को लिपसिंग कराते हैं audio के अकॉर्डिंग। सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि जब भी हम कोई Animation करते हैं तो audio के हिसाब से हम Animation को दो कैटेगरी में डिवाइड कर सकते हैं। सबसे पहली कैटेगरी आती है script based animation. Script based animation वो Animation होती है जिसमें हमारा कैरेक्टर, चाहे वो किसी भी तरह का क्यों ना हो, टॉकिंग करता है और इस टॉकिंग के लिए सबसे पहले एक स्क्रिप्ट तैयार की जाती है। उसके बाद में कैरेक्टर की आवाज़ को रिकॉर्ड किया जाता है उस स्क्रिप्ट के बेस्ड पे। स्क्रिप्ट बेस्ड Animation में स्क्रिप्ट की सबसे ज़्यादा डिमांड होती है। जितनी अच्छी आपकी स्क्रिप्ट होगी उतना ही आपका जो Animation है वो ग्रो करेगा और लोगों को पसंद आएगा। जब प्रोफेशनल लेवल पे Animation बनाते हैं तो बड़ी-बड़ी कंपनियों में एक अलग से स्टूडियो होता है जिसमें कई तरह के आर्टिस्ट होते हैं जो अलग-अलग कैरेक्टर की आवाज़ को रिकॉर्ड करते हैं। अगर आप भी कोई Animation करना चाहते हैं तो अपनी आवाज़ को रिकॉर्ड कर सकते हैं। हमारे पास काफ़ी सारे ऐसे फ्री सॉफ्टवेयर अवेलेबल हैं जिसकी मदद से हम किसी भी माइक से, हेडफोन से, यहाँ तक कि जो लीड हम इस्तेमाल करते हैं मोबाइल से गाने सुनने में, उससे भी अपनी आवाज़ को रिकॉर्ड कर सकते हैं। आवाज़ रिकॉर्ड करने के लिए सबसे पॉपुलर जो सॉफ्टवेयर है उसका नाम है Audacity. Audacity बिल्कुल फ्री है, आप इसको नेट से डाउनलोड कर सकते हैं। अगर आप प्रोफेशनल लेवल पे काम करना चाहते हैं तो Audacity की जगह पे आप एक दूसरा सॉफ्टवेयर इस्तेमाल कर सकते हैं जिसका नाम है Adobe Audition. वैसे तो ये सॉफ्टवेयर पेड है जिसको एडोब ने लॉन्च किया है audio रिकॉर्ड करने के लिए और audio को मैनेज करने के लिए, लेकिन आप इसको फ्री में भी डाउनलोड कर सकते हैं और इसकी क्रैक फाइल आपको नेट पे मिल जाएगी। इसके अलावा जो भी आवाज़ आपने रिकॉर्ड की है उसको आप अलग-अलग कैरेक्टर की आवाज़ में भी चेंज कर सकते हैं और उसके लिए भी नेट पे बहुत सारे ऐसे सॉफ्टवेयर अवेलेबल हैं, जिसमें से एक पॉपुलर सॉफ्टवेयर है जिसका नाम है CLOWNFISH। तो लिखी हुई स्क्रिप्ट को आप इस तरीके से रिकॉर्ड कर सकते हैं और रिकॉर्ड की हुई audio को अलग-अलग कैरेक्टर्स की आवाज़ में चेंज कर सकते हैं। जो भी सॉफ्टवेयर मैंने आपको बताए हैं इनका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और इनका tutorial यूट्यूब पे आपको काफ़ी सारी वीडियोस मिल जाएंगी, वहां से आप इनको सीख सकते हैं। और अगर आपको नहीं समझ में आता है तो कमेंट में ज़रूर बताइएगा, इसके लिए मैं अलग से आपको रिकॉर्डिंग के लिए एक नई वीडियो बनाऊंगा। फिलहाल आज का जो हमारा टॉपिक है वो है टॉकिंग के ऊपर, तो अपने टॉपिक पे वापस चलते हैं। इसके बाद में जो दूसरी कैटेगरी हमारी आती है वो है नॉन स्क्रिप्ट बेस्ड Animation. अब नॉन स्क्रिप्ट Animation में क्योंकि कैरेक्टर स्पीकिंग नहीं करता है नॉन स्क्रिप्ट बेस्ड Animation में मोस्टली बैकग्राउंड म्यूजिक या फिर साउंड इफेक्ट्स का यूज किया जाता है और इसके साथ में ही आपकी जो Animation है उसका स्टैंडर्ड बहुत हाई लेवल का आपका होगा तो ही वो आपकी ऑडियंस को पसंद आएगा। नॉन स्क्रिप्ट बेस्ड Animation की सबसे खास बात ये होती है कि चाहे देखने वाला किसी भी लैंग्वेज से क्यों ना हो, वो इस Animation को बड़े आसानी से समझ सकता है और उसको फील कर सकता है। जबकि स्क्रिप्ट बेस्ड Animation में जिस लैंग्वेज में वो स्क्रिप्ट लिखी होगी केवल उस लैंग्वेज के जो लोग हैं उसको पसंद करेंगे। वैसे तो आपको यूट्यूब पे बहुत सारे ऐसे चैनल मिल जाएंगे जो नॉन स्क्रिप्ट बेस्ड Animation बनाते हैं, लेकिन फिर भी एग्जाम्पल के लिए ओकोलेले और ऑस्कर ओसिस नाम के दो चैनल हैं जो काफ़ी पॉपुलर हैं और उसकी काफ़ी सारी वीडियोस को अवार्ड मिला है जिसको आप यूट्यूब पे जाके देख सकते हैं। तो ये थी हमारी audio बेस्ड Animation की कैटेगरीज। अब वापस से अपने मेन टॉपिक पे आते हैं जो है हमारा कैरेक्टर की टॉकिंग। अपनी पिछली वीडियो में मैंने कैरेक्टर के एक्सप्रेशन और स्पीकिंग के लिए तीन प्रोसेस बताए थे जो हम Blender में बना सकते हैं। साथ में ही लास्ट वीडियो में मैंने आपको बताया किस तरीके से हम शेप की की मदद से अपने कैरेक्टर में अलग-अलग तरह के एक्सप्रेशन बनाते हैं। तो आज की इस वीडियो में हम देखेंगे स्क्रिप्ट बेस्ड Animation में जब हम ऑडियोज को तैयार करते हैं तो उसको किस तरीके से कैरेक्टर में यूज करते हैं और किस तरीके से कैरेक्टर की जो लिपसिंग है वो audio के अकॉर्डिंग Blender में काम करती है। आज हम सिर्फ शेप की की मदद से देखेंगे किस तरीके से लिपसिंग करते हैं। आगे आने वाले टाइम में एडवांस लेवल पे देखेंगे किस तरीके से हम रिगिंग की मदद से कैरेक्टर को टॉकिंग कराते हैं। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। तो हम आ चुके हैं अपने Blender की स्क्रीन पे और आप देख सकते हैं यहाँ पे मैंने तीन कैरेक्टर्स ले रखे हैं जिनको मैं यहाँ पे टॉकिंग करके दिखाऊंगा। जहाँ पे भी आपने कैरेक्टर्स बना रखे हैं सिंपली अपने सीन में आप उनको कॉपी एंड पेस्ट करके आप यहाँ पे कैरेक्टर को ला सकते हैं किसी दूसरी फाइल से। इसके बाद में आपको शेप की बनानी है। जैसे ही आप किसकी बॉडी पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे बॉडी और आर्मेचर दोनों अलग-अलग चीजें हैं तो हमेशा आपको बॉडी पे क्लिक करना है। यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने ऑलरेडी इसकी शेप की बना रखी है। अलग-अलग तरह के एक्सप्रेशन अपने कैरेक्टर में शो करने के लिए हम ये शेप की बनाते हैं। वैसे तो शेप की के ऊपर मैं ऑलरेडी एक वीडियो बना चुका हूँ। एपिसोड नंबर 39 में आप देख सकते हैं शेप की की मदद से किस तरीके से हम अलग-अलग तरह के एक्सप्रेशन अपने कैरेक्टर में यहाँ पे बना सकते हैं। लेकिन फिर भी मैं आपको छोटे से एग्जांपल के तौर पे दूसरा जो कैरेक्टर है इसके लिए कुछ शेप की यहाँ पे बना के दिखा देता हूँ। जो भी मेरा ये नॉर्मल पोजीशन में रहेगा वैसा यहाँ पे कैसा दिखना है उसके लिए मैं यहाँ पे आप देख सकते हैं शेप की में प्लस का बटन दिखाई दे रहा है। इस पे मैं जैसे ही क्लिक करूंगा आप देख सकते हैं यहाँ पे बेसिस नाम से एक बेस की बन जाएगी और नॉर्मल पोजीशन में मेरा कैरेक्टर वहां पे कैसा रहेगा वो अपना मैं इस कैरेक्टर में सेव कर सकता हूं। तो मैं टैब दबा के यहाँ पे और इसका जो फेस है उसको किस टाइप का आपको रखना है नॉर्मल पोजीशन में अलग तरीके से चेंज कर सकते हैं। जैसे मैं अगर इसमें हंसता हुआ इसको परमानेंट हंसता हुआ दिखाना चाहता हूँ नॉर्मल पोजीशन में, तो मैं इसमें जो बीच वाला है इसकी एजेस को सेलेक्ट करूंगा। यहाँ पे दोनों साइड से इसको पकड़ूंगा एजिस को और हल्का सा इसको ऊपर की तरफ इस तरीके से मैं इसको मुस्कुराता हुआ यहाँ पे दिखा सकता हूँ। तो फिलहाल मैं इसको कंट्रोल जेड कर देता हूँ यहाँ पे और वापस से टैब दबाऊंगा तो अपना वापस से ऑब्जेक्ट मोड में आ जाऊंगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं मेरी बेस की में मेरा ये कैरेक्टर का फेस एक्सप्रेशन यहाँ पे सेव हो चुका है। टॉकिंग के लिए हमेशा आपको इसका मुंह खोल के रखना है थोड़ा सा, तो मैं यहाँ पे थोड़ा सा इसका टॉकिंग की बेस की बना देता हूँ। टैब दबा के एडिट मोड में जाऊंगा। इस बार मैं इसके फेस को सेलेक्ट करूंगा। फेस को सेलेक्ट करने के बाद पहला दबा के उसके बाद कंट्रोल दबा के इसके लास्ट वाले को सेलेक्ट करूंगा। एस बटन दबाऊंगा इस बार मैं और जेड बटन दबाऊंगा। जेड से ये मेरा ऊपर से नीचे स्केल कर देगा। तो मैं एस और जेड की मदद से इसको इस तरीके से इसके मुंह को थोड़ा सा ओपन कर लेता हूं ताकि मेरा स्पीकिंग के टाइम पे इस तरीके से मुंह खुले। टैब दबा के वापस से मैं इसमें वापस आ जाऊंगा। जो भी आपने शेप की यहाँ पे बनाई है उसको आप यहाँ पे नीचे देख सकते हैं वैल्यू, इसकी मदद से आप देख सकते हैं आपकी जो शेप की है वो किस टाइप से यहाँ पे दिखाई देगी। जब भी आप यहाँ पे टैब दबा के ऑब्जेक्ट मोड में आएंगे, शेप की जो भी आपने चेंजेस किए हैं वो ऑटोमेटिकली यहाँ से रिमूव हो जाएंगे। तो वैल्यू में जैसी मैं इसकी वैल्यू बढ़ाता हूँ आप देख सकते हैं कि इस तरीके से जैसे जैसे मैंने इसमें चेंज किए थे वैसे वैसे ये इसमें इस तरीके से शेप बना देगा। तो नॉर्मली इसमें टॉकिंग ही हम यहाँ पे रखते हैं और थोड़ा सा एक एक्सप्रेशन और बना देते हैं इसमें डरने वाला, तो मैं इसको कर देता हूँ स्केयर्ड। फिर से मैं टैब दबा के इसके एडिट मोड में जाऊंगा। सबसे पहले इसका एक फेस सेलेक्ट कर लेता हूं। यहाँ पे आप देख सकते हैं सिर्फ एक ही फेस यहाँ पे सेलेक्ट होगा। उसके बाद मैं कंट्रोल एल बटन दबाऊंगा तो ये मेरा पूरा का पूरा यहाँ से सेलेक्ट हो जाएगा। अब मैं आर बटन दबा के इसको यहाँ से इस तरीके से रोटेट कर सकता हूँ। तो मैं इसको इधर की साइड ना करके इधर की साइड इस तरीके से रोटेट करूंगा। यहाँ पे जैसे आप इसको क्लिक करेंगे इसके बाद में आपको रोटेट करके एक विंडो नीचे खुल जाएगी। यहाँ से आपने जितने एंगल पे इसको घुमाया है यहाँ पे एंगल के सामने उसका वैल्यू आ जाएगा। इसको यहाँ से कंट्रोल सी से कॉपी कर लीजिए और इस बार मैं इसके दूसरे उस पे साइड में जो इसका आईब्रो है इस पे क्लिक करूंगा, फिर से कंट्रोल एल बटन दबाऊंगा जिससे ये पूरा सेलेक्ट हो जाए और आर बटन से इसको थोड़ा सा इस तरीके से मूव करके जैसे मैं क्लिक करूंगा फिर से ये विंडो आ जाएगी मेरे पास रोटेट वाली। और इस बार मैं इसको एडिट करके यहाँ से इसमें कॉपी जो भी मैंने वहां से किया था कंट्रोल वी से मैं यहाँ पे पेस्ट कर दूंगा। हमेशा इस चीज का आपको ध्यान रखना है, प्लस का है तो माइनस रखना है इसमें, तो इसको मैं माइनस कर देता हूँ और जैसे ही मैं एंटर बटन दबाऊंगा आप देख सकते हैं किस तरीके से मेरा ये बिल्कुल उसी डायरेक्शन में चेंज हो गया जिस डायरेक्शन में मेरा ये वाला चेंज किया था। हल्का सा इसके माउथ को भी अगर आपको थोड़ा सा एक्सप्रेशन में डालना है तो इसके लास्ट वाले को सेलेक्ट करें और इस तरीके से इसको नीचे की तरफ, बीच वाले को थोड़ा सेलेक्ट करें, ऊपर की तरफ इस तरीके से कर दीजिए। ये डरावना इस तरीके से यहाँ पे फील कराएगा। टैब दबा के ऑब्जेक्ट मोड में आएंगे, वैल्यू में चेक कर लीजिए हमेशा कि वो आपने जो चेंजेस किए हैं वो परफेक्टली यहाँ पे काम कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं। तो इस तरीके से हमारा ये इसमें एक्सप्रेशन बन चुका है। अब आते हैं audio पे। सबसे पहला जो चैलेंज हमारे सामने आता है कि audio हम अपने कैरेक्टर में किस तरीके से यहाँ पे इस्तेमाल करते हैं। तो audio के लिए आपको एक और नई विंडो यहाँ पे बनानी पड़ेगी। सबसे पहले मैं नीचे की तरफ ये जो टाइमलाइन है इसको animation के लिए यहाँ पे खोल देता हूँ।
इसके बाद मैं यहाँ पे मैं दूसरी विंडो को ओपन करूँगा और इस विंडो में मैं यहाँ पे दो इसमें डिवाइड कर दूंगा इस तरीके से। एक मेरा रहेगा यहाँ पे, सबसे पहले मैं क्लिक करूंगा और सबसे पहला जो मेरा विंडो है इसको मैं चेंज कर दूंगा यहाँ पे वीडियो सिक्वेंसर। केवल Animation में ही नहीं, कहीं पे भी अगर आपको audio इस्तेमाल करनी है तो हमेशा वीडियो सिक्वेंसर का इस्तेमाल करते हैं। इसके ऊपर मैं ऑलरेडी एक वीडियो बना चुका हूँ, एपिसोड नंबर 23 में आप जाके सारे के सारे शॉर्टकट्स यहाँ पे किस तरीके से हमारा जो वीडियो सिक्वेंसर है वो काम करता है और कि-, किस तरीके से इसके शॉर्टकट्स काम करते हैं वो वहाँ पे देख सकते हैं। यहाँ पे दूसरी विंडो एक और मुझे चाहिए, इसका नाम है ग्राफ एडिटर। ग्राफ एडिटर को मैं जैसे ही यहाँ पे ओपन करूंगा इस तरीके से मेरे सामने एक लाइन आ जाएगी और ये मेरा यहाँ पे ग्राफ एडिटर बन चुका है। इसको मैं थोड़ा सा इधर की साइड कर देता हूँ इस तरीके से, ताकि मुझे ग्राफ यहाँ पे अच्छी तरीके से दिखाई दे। तो इस तरीके से मेरी जो विंडो है वो अब यहाँ पे साउंड के लिए मैंने बना ली है। अब मेरा जो मेन चैलेंज है वो ये है किस तरीके से साउंड इसमें लेके आना है। तो सबसे पहले चलिए audio देख लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने दो फोल्डर बना रखे हैं, एक audio के लिए और दूसरा साउंड इफेक्ट्स के लिए। तो सबसे पहले audio देख लेते हैं। अब सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि audio को आप दो तरीके से यहाँ पर रिकॉर्ड कर सकते हैं। ये जो audio है ये पूरे के पूरे डायलॉग एक जगह मर्ज हैं इसमें, इसको मैं यहाँ पे दिखा देता हूँ प्ले करके।
हाँ बैठिए बैठिए। नमस्ते मास्टर जी। अच्छा तो आप इस होनहार के पिताजी हैं? हाँ मास्टर जी।
तो ये audio ऑलरेडी मैंने यहाँ पे रिकॉर्ड करके रखी हुई है, जिसको मैंने Audacity में यहाँ पे रिकॉर्ड किया है। ये पूरी audio मैंने एक जगह मर्ज कर रखी है, लेकिन अगर आप चाहते हैं कि इसको अलग-अलग इस्तेमाल करें तो 1 2 3 4 करके यहाँ पे अलग-अलग audio भी आप यहाँ पे इस्तेमाल कर सकते हैं। Blender में हम उसको कैसे इस्तेमाल करेंगे इसको अभी आगे वीडियो में देखेंगे। इसके अलावा मेरे पास में यहाँ पे आप देख सकते हैं साउंड इफेक्ट्स में यहाँ पे मैंने ले रखे हैं, प्ले करके मैं आपको दिखा देता हूँ। तो इस तरीके से ये साउंड इफेक्ट्स हैं यहाँ पे। तो ये जो साउंड इफेक्ट्स हैं इस तरीके से मैंने केवल 4 यहाँ पे इस्तेमाल कर रहा हूँ अभी एग्जाम्पल के लिए। आप जितने चाहें उतने यहाँ पे इस्तेमाल कर सकते हैं। यूट्यूब से आप डाउनलोड कर सकते हैं या फिर आपको फ्री वेबसाइट से ये मिल जाएंगे। गूगल पे सर्च करेंगे तो सब आपको यहाँ पे मिल जाएगा। और कॉपीराइट से निश्चिंत रहें क्योंकि ये साउंड इफेक्ट्स बहुत ही कम सेकंड्स के होते हैं, इसलिए इनका कॉपीराइट्स नहीं आता है। तो चलिए सबसे पहले अपने डायलॉग्स पे चलते हैं और जो भी डायलॉग्स मैंने यहाँ पे रिकॉर्ड किए हैं इनको मैं यहाँ से ड्रैग एंड ड्रॉप करके अपने Blender फाइल में अपने वीडियो सिक्वेंसर में यहाँ पे ला के ड्रॉप करूंगा। तो आप देखेंगे मेरा जो डायलॉग्स है वो यहाँ पे आ चुका है। अब सबसे पहले आप देख सकते हैं इसमें एक बीच में एक पट्टी है, दिखाई दे रही है, ये हमारी वीडियो की पट्टी है जो हमारी वीडियो को रिकॉर्ड करती है इसमें। तो यहाँ से लेके यहाँ तक हमारी वीडियो यहाँ पे रिकॉर्ड होती है। हमारा जो ये स्पेस है वीडियो रिकॉर्डिंग का, इसको मैं यहाँ पे बढ़ा लेता हूँ जितना मेरा साउंड है। तो इसको जितना मैं मिनिमाइज करना चाहूँ उतना मिनिमाइज करके सबसे पहले अपना ये जो टाइमलाइन है इसको यहाँ पे लाऊंगा और जहाँ तक मुझे ये वीडियो रखनी है, यानी जहाँ तक वीडियो एक्सपोर्ट करनी है वहाँ पे लाके कंट्रोल के साथ एंड वाला बटन दबाऊंगा। तो आप देखेंगे ये जो पट्टी है अब मेरी यहाँ तक बन चुकी है। तो जहाँ पे भी आपको ये पट्टी रखनी है वहाँ पे लाके अपना कंट्रोल एंड बटन दबाने से ये मेरा वहाँ पे सेट हो जाएगा। तो कंट्रोल एंड बटन से इस तरीके से आप इसको यूज़ कर सकते हैं। अब आप देख सकते हैं जो भी मैंने audio यहाँ पे बनाई है इसमें मुझे कुछ दिखाई नहीं देख रहा है। सबसे पहला जो काम करना है, इसमें जो audio है आप देख सकते हैं बहुत ही छोटी पट्टी मुझे दिखाई दे रही है। इसको अगर थोड़ा सा बड़ा करना है तो कंट्रोल बटन दबाऊंगा और माउस का जो मेरा स्क्रॉल है जिसको मैं घुमा के स्क्रॉल करते हैं उसको बटन की तरह दबाएंगे तो इस तरीके से मेरा ये पेन बन जाएगा। और इसको मैं थोड़ा सा ऊपर या नीचे करूंगा तो इस तरीके से इसको छोटा या बड़ा कर सकता हूं। लेफ्ट टू राइट करूंगा तो लेफ्ट टू राइट ये मेरा बढ़ जाएगा। फिलहाल ये मुझे थोड़ी सी ऊपर नीचे थोड़ी सी बड़ी करनी है तो मैं इसको हल्का सा बढ़ा दूंगा पट्टी को, तो इस तरीके से मेरी पट्टी थोड़ी सी चौड़ी हो जाएगी जो मुझे दिखाई देने लगेगी। कभी भी आपको ये मैनेज करना है तो कंट्रोल के साथ में स्क्रॉल जो है आपके माउस का बटन दबा के उसको मैनेज कर सकते हैं। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं कि मेरे जो डायलॉग्स हैं वो यहाँ पे कुछ भी मुझे दिखाई नहीं दे रहा है कि कहाँ पे ये बोल रहा है कहाँ पे नहीं, तो उसके लिए मैं एन बटन दबाऊंगा अपने कीबोर्ड से और यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलेगा डिस्प्ले वेव फॉर्म। तो ये जो डिस्प्ले वेव फॉर्म है, जैसे ही आप इस पर टिक करेंगे आप देखेंगे जहां जहां ये डायलॉग इसने बोले हैं वहां वहां पे ये पट्टी बन के आ जाएगी और दिखा देगा कि कहाँ कहाँ पे मेरा ये स्पीकिंग कर रहा है। इसको मैं एन बटन से वापस से बंद कर सकता हूँ। अब सबसे पहले मुझे टाइमलाइन अगर यहाँ पे फिट करना है तो मैं शिफ्ट के साथ में लेफ्ट एरो बटन दबाऊंगा और ये मेरा यहाँ पे सेट हो जाएगा। अब इसको मैं थोड़ा सा बड़ा कर लेता हूँ यहाँ पे स्क्रॉल बटन से। इस तरीके से मैं यहाँ पे इसको यहाँ पे सबसे पहले स्टार्टिंग में आ जाते हैं इसके। तो सबसे पहले आप देखिए ये जो audio है थोड़ी सी मेरी इस टाइमलाइन से पीछे है। तो कभी भी अगर आपकी audio इस तरीके से आपकी कहीं पे मैनेज नहीं है तो इस टाइमलाइन से सबसे पहले कहाँ से ये स्टार्ट करनी है, आप इसको audio को सेलेक्ट कीजिए इस तरीके से और शिफ्ट के साथ में एस बटन दबाएंगे तो ये मेरा टाइमलाइन से चिपक जाएगा। तो कहीं पे भी आपकी audio हो अपने टाइमलाइन को यहाँ पे सेट करके शिफ्ट एस से मैं इसको बड़े आसानी से यहाँ पे सेट कर सकता हूँ। किसी भी audio को आप कहीं पे भी सेट करना हो टाइमलाइन को ले जाइए और शिफ्ट एस बटन दबा दीजिए, वो यहाँ पे इससे सेट हो जाएगी। तो ये थी मेरी audio को इसके अंदर लाना। अब मुझे ये जो audio है अपने कैरेक्टर में किस तरीके से इस्तेमाल करनी है, आइए देख लेते हैं। अब मुझे पता है कि आपने और लोगों की वीडियो देखी होगी। नॉर्मली जब भी आप इसको इस्तेमाल करते होंगे कि ये सारा का सारा जो audio है वो एक जगह आप इसको यहाँ पे एफ कर्व की मदद से यहाँ पे इस्तेमाल करेंगे, जिसमें सबसे ज्यादा प्रॉब्लम ये आती है कि आप देख सकते हैं इसमें बीच बीच में कभी बैकग्राउंड जो नॉइज है वो यहाँ पे रह जाती है और जैसे ही मैं इसको एफ कर्व में यहाँ पे यूज करूंगा तो ये जो बैकग्राउंड नॉइज है जहां जहां पे ये पीछे आप देख रहा है बैकग्राउंड नॉइज देख सकते हैं इस तरीके से, इस पे भी इसका जो माउथ है वो यहाँ पे कंपन करेगा कम से कम। तो चलिए प्रैक्टिकल के लिए सबसे पहले देख लेते हैं नॉर्मली हम जो audio है वो किस तरीके से इस्तेमाल करते हैं, फिर इसका एक अच्छा सा प्रोसीजर देखेंगे किस तरीके से हमें ये इस्तेमाल करनी चाहिए। सबसे पहले अगर मुझे इस्तेमाल करनी है तो मैं इसमें इस्तेमाल करूंगा एफ कर्व का। उसके लिए सबसे पहले मुझे इसकी बॉडी को यहाँ पे सेलेक्ट करना है और आपको इस्तेमाल करना है अपना ग्राफ एडिटर। ग्राफ एडिटर में आपको जाना है की पे।
कैरेक्टर को सेलेक्ट करने के बाद में सबसे पहला जो आपको काम करना है, इसमें जो टॉकिंग वाला जो आपने इसके लिए शेप की बनाया है उसको यहाँ पे सेलेक्ट करना है। उसके बाद जो इसकी वैल्यू है यहाँ पे आप देख सकते हैं साइड में एक Animation का बार आपको दिखाई दे रहा है। आपका जो टाइमलाइन है सबसे पहले स्टार्टिंग में होना चाहिए और स्टार्टिंग में अगर नहीं है तो उसको शिफ्ट के साथ में लेफ्ट एरो से स्टार्टिंग में लेके आइए और यहाँ पे जो वैल्यू है इस पे आपको टिक कर देना है। जैसे ही आप इसको टिक करेंगे आप देख सकते हैं यहाँ पे एक छोटी सी, तो आप देख सकते हैं यहाँ पे एक छोटा सा की फ्रेम बन चुका है और इसी तरह का एक छोटा सा की फ्रेम यहाँ ग्राफ में भी जनरेट हो जाता है जो व्हाइट कलर का यहाँ पे आपको दिखाई देगा। इसको मैं दिखा देता हूँ, ये जो व्हाइट कलर का की फ्रेम है ये मेरा यहाँ पे जनरेट हो चुका है। शिफ्ट लेफ्ट एरो से वापस से मैं इसको कर देता हूँ यहाँ पे। अब मुझे क्या करना है कि ये जो साउंड है इसको अगर मुझे एफ कर्व में यूज करना है, इसी साउंड से इसके माउथ को चलाना है, तो सिंपली मुझे जाना है की में। की में यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा bake sound to F curve. इस पे जैसे ही आपको क्लिक करेंगे अब आपको वहाँ उस लोकेशन पे जाना है जहाँ पे आपका ये साउंड जो ऊपर आपने यहाँ पे इस्तेमाल किया था। तो इस तरीके से मेरा जो साउंड था वो यहाँ पे था, इसको मैं यहाँ से सेलेक्ट करूंगा और bake sound to F curve मैं यहाँ से अगर क्लिक करूंगा तो आप देख सकते हैं इस तरीके से मेरा जो ग्राफ है वो यहाँ पे बन के आ जाएगा। अब एक चीज का हमेशा ध्यान रखना है कि ये जो आपका जो मेन साउंड है audio का, इस पे डिपेंड करता है, जितनी अच्छी क्वालिटी इसमें होगी उतना ही ये ग्राफ आपका अच्छी तरीके से बनेगा और आपका जो कैरेक्टर है वो यहाँ पे मुंह इसका खोलेगा। अगर हम इस ग्राफ को ऊपर नीचे करना चाहते हैं या इसको बढ़ाना चाहते हैं जिससे मेरा माउथ भी अच्छी तरीके से यहाँ पे खुले, तो उसके लिए मैं एक अलग से वीडियो बना दूंगा, क्योंकि ये ग्राफ एडिटर में काफ़ी सारी चीज़ें हैं तो ग्राफ एडिटर का हम अलग से वीडियो बना देंगे। फिलहाल मेन पॉइंट पे यहाँ पे फोकस करते हैं। ग्राफ एडिटर में एफ कर्व की मदद से इसको लेके आएंगे तो अब मेरा जो शेप की है ये इसको पकड़ लेगी। अब एक चीज़ का आपको हमेशा ध्यान रखना है, इसमें ये जो audio है जो हमने यहाँ पे बोलने वाली जो हमें साउंड सुनाई देता है और ये जो दूसरी audio मैंने जो ग्राफ में इस्तेमाल कर रहा हूँ यहाँ पे ये वाली, ये दोनों बिल्कुल डिफरेंट हैं, अलग-अलग हैं। तो ये जो ग्राफ के जो ये उभार हैं ये हमारा जो कैरेक्टर है इसके माउथ को ऊपर नीचे करेंगे। किस तरीके से करेंगे आइए दिखा देता हूं मैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे ये जो ग्राफ है इसको अगर मैं यहाँ प्ले करूंगा
हाँ बैठिए बैठिए।
तो इस तरीके से मेरा जो कैरेक्टर है वो ग्राफ के हिसाब से इसमें माउथ को खोलेगा। अगर आपका जो audio है थोड़ा लो लेवल का है तो हो सकता है कि ये माउथ को कम खोले और उससे हम ग्राफ को भी इसको ऊपर नीचे कर सकते हैं, जिसको हम ग्राफ के लिए एक अलग से वीडियो बना देंगे। फिलहाल audio पे फोकस करते हैं। अब एक चीज हमेशा ध्यान रखिएगा कि ये दोनों की दोनों audio बिल्कुल इसमें डिफरेंट हैं। तो audio जो सुनाई दे रही है वो इसकी मदद से है और जो ये लिपसिंग कर रहा है वो इस ग्राफ की मदद से है। इस चीज का हमेशा ध्यान रखिएगा। तो ये जो इसमें बैकग्राउंड साउंड आ रहा है इससे भी ये थोड़ा सा कैरेक्टर का माउथ कंपन करने लगता है।
बैठ।
देखिए आप किस तरीके से ये बोलने से पहले इस तरीके से यहाँ पे कंपन कर रहा है। तो ये जो टेक्निक है ये हमारी सिंपल टेक्निक है जिसको आप इस्तेमाल करते होंगे, लेकिन हम यहाँ पे इसको इस्तेमाल नहीं करेंगे। इसको जो अच्छा तरीका है इस्तेमाल करने का, वो सबसे अच्छा तरीका ये है कि एक एक डायलॉग को हम यहाँ पे काट के इस्तेमाल करें, ताकि ये जो फालतू का इसमें जो इसमें जो उभार है ये ना आए और जो भी बैकग्राउंड साउंड है वो मेरा कैरेक्टर में इसकी स्पीकिंग में ना दिखाई दे। साथ में ही इसमें जो साउंड इफेक्ट्स हैं वो भी हम यहाँ पे इस्तेमाल करना चाहते हैं और उनको अगर यहाँ पे हम दिखाना चाहते हैं कि कैरेक्टर में उसकी जो स्पीकिंग में ना आए तो कैसे करेंगे, आइए देख लेते हैं। सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं कि जब आप इसमें एफ कर्व बनाएंगे तो यहाँ पे आपको जो Animation है ये यहाँ पे डिफरेंट डिफरेंट Animation बनती चली जाएगी। आप देख सकते हैं जैसे मैंने की को खोला यहाँ पे टॉकिंग करके वैल्यू यहाँ पे दिखाई दे रहा है मुझे, और इसको डिलीट करते हैं तो हम डायरेक्टली इसको यहाँ से डिलीट करने की कोशिश करते हैं या फिर इस ग्राफ को यहाँ से डायरेक्टली डिलीट करने की कोशिश करते हैं। उसका सबसे अच्छा तरीका यह है कि आप इसमें ये जो वैल्यू है इसको यहाँ से सेलेक्ट कीजिए। जैसे ही आप इसको अलग जगह सेलेक्ट करेंगे ये व्हाइट कलर की हो जाएगी। मान लीजिए मैं इसको यहाँ पे सेलेक्ट करता हूँ तो ये आप देख सकते हैं की यहाँ पे सेलेक्ट हो गई और ये व्हाइट कलर, मतलब ये डीसेलेक्ट हो गया। तो इसको मैं यहाँ से डिलीट करना चाहता हूँ तो इसको यहाँ से सेलेक्ट कीजिएगा और उसके बाद यहाँ से डिलीट का बटन दबाएंगे तो ये मेरा यहाँ से डिलीट हो जाएगा। मान लीजिए आपने साउंड अपडेट किया और दोबारा से आप इसको एफ कर्व में यूज कर रहे हैं और आपने यहाँ से डिलीट ना करके इसके ऊपर ओवरराइट करने की कोशिश की तो फिर ये सारी की सारी चीजें इसमें गड़बड़ हो जाएंगी और इसमें आपका ब्लेंडर एरर देने लगेगा कि इसमें ऑलरेडी जो आपकी Animation है वो इसमें मौजूद है। हमेशा आपको डिलीट करना है तो इसको यहाँ से सेलेक्ट कीजिए और डिलीट का बटन दबाएंगे तो हमारा ये ग्राफ यहाँ से डिलीट हो जाएगा। तो चलिए आप देखते हैं कि अगर हम इसको काट काट के छोटे-छोटे पार्ट में इस्तेमाल करना चाहते हैं और साउंड इफेक्ट्स भी इसमें किस तरीके से इस्तेमाल करते हैं साथ ही साथ अब अपना जो मेन प्रोसेस है उसको देख लेते हैं। तो audio को इस्तेमाल करने से पहले सबसे पहले हम कैरेक्टर पे कैमरे सेट कर लेते हैं। यहाँ पे मैं तीन कैमरे यहाँ पे लगा देता हूँ। इसके लिए मैं यहाँ पे अलग से एक कलेक्शन बनाऊंगा, न्यू कलेक्शन के नाम से, इसका नाम दे देता हूँ मैं कैमरा। कैमरा सेट करने के ऊपर पहले ही मैं दो वीडियो ऑलरेडी बना चुका हूं, एपिसोड नंबर 37 और एपिसोड नंबर 38 प्लेलिस्ट में आपको मिल जाएंगे, वहां पे जाके आप देख सकते हैं। अब आप देख सकते हैं यहाँ पे बहुत ही छोटी-छोटी विंडोज हो चुकी हैं जो मुझे काम करने में दिक्कत कर रही हैं। तो किसी भी विंडो को अगर मुझे बड़ा करके देखना है तो उसके लिए मैं इस विंडो पे कर्सर लाऊंगा अपना और कंट्रोल के साथ में स्पेस का बटन दबाऊंगा तो आप देखेंगे वो विंडो थोड़ी सी बड़ी हो जाएगी। सबसे पहले शिफ्ट ए बटन दबाते हैं और यहाँ पे एक कैमरा ले लेते हैं। इस कैमरे को अगर मुझे इसके चेहरे पे सेट करना है तो उसके लिए सिंपली ऑलरेडी मैं आपको बता चुका हूँ, कंट्रोल ऑल्ट जीरो बटन दबाऊंगा और ये मेरा इस तरीके से सेट हो जाएगा। अगर मुझे इसको यहाँ पे अच्छी तरीके से मैनेज करना है तो वी बटन दबा के मैं इसको इस तरीके से अपने कैरेक्टर पे सेट कर सकता हूँ। फिर से कंट्रोल के साथ स्पेस बटन दबाऊंगा तो ये मेरी वापस से विंडो छोटी हो जाएगी। तो एक कैमरा मेरा यहाँ पे सेट हो चुका है। इस कैमरे का मैं कुछ भी नाम दे सकता हूँ, मैं यहाँ पे इसको कैमरा वन दे देता हूँ। जीरो बटन दबा के मैं इसमें कैमरा व्यू और कैमरा व्यू से बाहर आ सकता हूँ। अब दोबारा से दूसरे कैरेक्टर के लिए एक कैमरा ले लेते हैं, कंट्रोल स्पेस बटन दबाएंगे और एक कैमरा मैं शिफ्ट ए दबा के यहाँ पे इसके लिए ले लेता हूँ।
कंट्रोल ऑल्ट ज़ीरो बटन दबाऊंगा और इस तरीके से इसको यहाँ पे सेट कर सकता हूँ। हमेशा आपको ध्यान रखना है कि ये जो कैमरा है ये इस समय सेलेक्टेड नहीं है। इसका रीज़न ये है, इसकी जो ये पट्टियाँ हैं ये अभी ब्लैक दिखाई दे रही हैं। इसको यहाँ से भी मैं सेलेक्ट कर सकता हूँ या फिर मुझे फिर से कंट्रोल स्पेस बटन दबा के यहाँ से भी इसको सेलेक्ट करने के लिए विंडो आ जाएगी। अगर आपको यहाँ से सेलेक्ट करना है तो सिंपली इस पर क्लिक कर दीजिए, इसमें यहाँ पे ये सेलेक्ट हो जाएगा। मैनेज करने के लिए फिर से मैं वी बटन दबाऊंगा और इस तरीके से इसको यहाँ पे मैनेज कर सकता हूँ। कंट्रोल के साथ स्पेस बटन दबा के मेरा वापस से ये इस तरीके से कैमरा आ जाएगा। इसको मैं नाम दे देता हूँ कैमरा नंबर टू। माउस का स्क्रॉल बटन दबा के आप इसको कैमरा व्यू से बाहर आ सकते हैं या जीरो बटन दबा के भी कैमरा व्यू से बाहर आ सकते हैं। अब यहाँ पे हम डायलॉग सुन लेते हैं सबसे पहले कि हमारा पहला डायलॉग क्या है।
हाँ बैठिए बैठिए। नमस्ते मास्टर जी।
तो सबसे पहला हाँ बैठिए बैठिए करके मास्टर जी का डायलॉग है।
हाँ बैठिए बैठिए।
तो इस डायलॉग को हम यहाँ से कट कर देते हैं। यहाँ पे मैं इसको कट कर दूंगा, के बटन दबाऊंगा और ये मेरा यहाँ पे कट हो जाएगा। इसको मैं यहाँ से डिलीट कर देता हूँ
हाँ बैठिए बैठिए।
और इसको थोड़ा सा यहाँ पे लाके इसको फिर से मैं यहाँ पे सेलेक्ट करके के बटन दबाऊंगा तो ये मेरा इस तरीके से पहला डायलॉग यहाँ पे सेट हो गया।
हाँ बैठिए बैठिए।
बीच में अगर आपका बैकग्राउंड म्यूजिक इसमें आ रहा है तो इसको आप यहाँ पे डिलीट करके इसको इस तरीके से मैनेज कर सकते हैं। के बटन दबाएंगे इसको और इस तरीके से आप इसको के बटन दबा के यहाँ पे डिलीट कर देंगे तो उसका जो माउथ है वो इस पे लिपसिंग करना बंद कर देगा। इस तरीके से मेरे जो डायलॉग है पहला वो यहाँ पे ये आ चुका है। यहाँ पे आपको एक चीज़ का विशेष ध्यान रखना है, कैमरा जब आपके मल्टीपल हो जाएंगे तो एक ही कैमरा आपका यहाँ पे काम करेगा। अगर आपको मल्टीपल कैमराज इस्तेमाल करने हैं तो एपिसोड नंबर 38 देखिएगा, उसमें मैंने डिटेल में बताया कि इस तरीके से आप इसमें इस्तेमाल कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैं इसमें दूसरा कैमरा अगर इस्तेमाल करना चाहता हूँ तो सिंपली सबसे पहले मैं कैमरा वन यहाँ से सेलेक्ट करूँगा और उसको मैं फोकस कर देता हूँ अपने कैरेक्टर पे इस तरीके से। वी बटन दबा के इसको इस तरीके से सेट कर देता हूँ। तो स्टार्टिंग में जो मेरा कैमरा है वो मास्टर जी का डायलॉग है, इसलिए मैंने ये मास्टर जी पे सेट कर दिया है। और इसको मैं सबसे पहले, जब आप मल्टीपल कैमरे के साथ काम कर रहे हो तो आपको मार्कर हमेशा इस्तेमाल करने हैं। तो सबसे पहले मैं ऐड मार्कर पे यहाँ पे क्लिक करूंगा, इसका शॉर्टकट है एम। ऐड मार्कर पे मैं क्लिक करके यहाँ पे पहला मार्कर लगा दूंगा। अब यहाँ पे मुझे ये कैमरा सेट करना है, कैमरा नंबर वन, तो मैं दोबारा से मार्कर में जाऊंगा और यहाँ पे मेरे पास एक ऑप्शन मिलेगा बाइंड कैमरा टू मार्कर्स, जिसका शॉर्टकट है कंट्रोल बी। इस पे मैं जैसे ही क्लिक करूंगा, जो भी कैमरा यहाँ पे सेलेक्टेड होगा वो मेरा कैमरा नंबर वन आप देख सकते हैं नीचे की तरफ यहाँ पे लिखा आ चुका है। आप देख सकते हैं कैमरा नंबर वन यहाँ पे आ चुका है। इस तरीके से मेरे मास्टर जी पे मैंने ये कैमरा सेट कर दिया और पहला डायलॉग इस पे यहाँ पे सेट कर दिया। अगर मैं यहाँ पे साउंड इफेक्ट्स यूज करना चाहता हूँ तो चलते हैं अपना साउंड इफेक्ट्स विंडो पे। यहाँ पे आप देख सकते हैं मेरे काफ़ी सारे साउंड इफेक्ट्स हैं, तो इसमें से कोई साउंड इफेक्ट मैं यहाँ पे इस्तेमाल करूंगा। इस वाले साउंड इफेक्ट को मैं यहाँ पे ड्रैग एंड ड्रॉप करके अपना यहाँ पे लेके आऊँगा इस तरीके से।
एन बटन दबा के इसका भी मैं यहाँ पे इसका जो ग्राफ है उसको ऑन कर देता हूँ। यहाँ पे ये जो साउंड इफेक्ट्स हैं ये आप कहीं पे भी रख सकते हैं, लेकिन आपको जो डायलॉग्स हैं वो एक यहाँ पे एक ही लाइन में रखना है। जितने भी आपके डायलॉग्स हैं वो आप यहाँ पे एक लाइन में रखना है और साउंड इफेक्ट्स जो हैं ये वो आपके, वो आपको इस लाइन से अलग रखने हैं किसी दूसरी लाइन में। इसको ऊपर भी रख सकते हैं, कहीं भी रख सकते हैं। तो पहला साउंड इफेक्ट्स मैंने ये यहाँ पे यूज किया, इस तरीके से मेरा साउंड इफेक्ट्स इसमें दिखाई देगा।
हाँ बैठिए बैठिए।
यहाँ पे मैं इसको यहाँ पे सेट कर देता हूँ और ये यहाँ पे मेरा डायलॉग कंप्लीट हो चुका है। अब दोबारा से मैं इसको इस पे चिपकाना चाहता हूँ तो शिफ्ट एस बटन दबाऊंगा, ये मेरा यहाँ पे चिपक जाएगा। अब मेरा जो कैमरा है वो मूव करेगा यहाँ पे, तो उसके लिए आप देख सकते हैं इस समय जो कर्सर है वो मेरा यहाँ पे ऑलरेडी सेट है, तो मैं यहीं पे इसका दूसरा मार्कर बना दूंगा जहाँ पे मेरा कैमरा दूसरा वाला सेट हो जाएगा। ध्यान रहे कि मार्कर पे कैमरा सेट करने से पहले कैमरा हमेशा यहाँ से सेलेक्टेड होना चाहिए, नहीं तो कैमरा नंबर वन ही इस पे सेलेक्ट हो जाएगा दोबारा से और आपकी सारी सेटिंग्स गड़बड़ हो जाएंगी। तो कैमरा नंबर टू मैंने सेलेक्ट किया यहाँ से। अब फिर से मैं यहाँ पे बाइंड कैमरा टू मार्कर्स करूंगा। अब मेरा कैमरा नंबर टू आप देख सकते हैं अभी इस समय यहाँ पे इस तरीके से दिखा रहा है। जीरो दबा के मैं कैमरा मोड से बाहर आ जाता हूँ और जहाँ पे भी मुझे ये कैमरा सेट करना है उस कैरेक्टर पे लाके इस तरीके से मैं अपने कैमरे को कंट्रोल ऑल्ट जीरो से सेट कर सकता हूँ। वी बटन दबा के इसको इस तरीके से मैनेज कर दूंगा। आगे पीछे ले जाना है आपको तो वी बटन दबा के W और S से आप इसको पीछे या आगे कर सकते हैं। ये सारी सेटिंग्स मैंने ऑलरेडी अपनी एपिसोड नंबर 37 और 8 में डिफाइन कर रखी हैं। इस तरीके से मेरा जो सेकंड कैरेक्टर है वो यहाँ पे सेट हो चुका है। अब दूसरा जो डायलॉग है वो मेरा यहाँ पे इस कैरेक्टर पे रहेगा। तो आप देखेंगे कि जैसे मैं इसको प्ले करूंगा सबसे पहला मेरा जो कैमरा है वो यहाँ पे इस वाले कैरेक्टर पे रहेगा और जैसे ही मैं इसको प्ले करूंगा
हाँ बैठिए बैठिए। नमस्ते मा
ये इसके डायलॉग पे ये दोबारा से इस पे मूव हो जाएगा। तो अब दोबारा से हम इसका डायलॉग यहाँ पे कट कर देते हैं दोबारा से।
नमस्ते मास्टर जी।
सबसे पहला काम आपको क्या करना है, सबसे पहले जो जो डायलॉग्स इनके हैं उनके उसके चेहरे पे आप यहाँ पे सेट कर दीजिए। तो आपने देखा किस तरीके से मेरा कैमरा नंबर पे मैंने पहला डायलॉग सेट किया, कैमरा नंबर टू पे मैं अब यहाँ पे इसको दूसरा डायलॉग यहाँ पे सेट कर दूंगा। देख लेते हैं कहाँ तक इसका डायलॉग है।
नमस्ते मास्टर जी। अच्छा तो आप
तो यहाँ पे ये डायलॉग एंड हो गया। इसको मैं फिर से के बटन दबा के कट कर देता हूँ, पीछे की तरफ ले जाऊंगा इसको। यहाँ पे भी कोई साउंड इफेक्ट्स मैं इसमें डाल देता हूँ। फिर से इसी को उठा के ड्रैग एंड ड्रॉप कर सकता हूँ, या मैंने ऑलरेडी इसमें ले रखा है, इसी को मैं शिफ्ट डी बटन दबा के यहाँ पे सेट कर दूंगा।
नमस्ते मास्टर जी।
तो इस तरीके से मेरा जो दूसरा कैरेक्टर है वो कैमरा ऑटोमेटिकली इस पे मूव हो जाएगा और जो डायलॉग है वो भी उसका सेट हो चुका है।
नमस्ते मास्टर जी।
यहाँ पे ये एंड हो गया। फिर से मैं इसको सेलेक्ट करूंगा, बाकी के जो हमारा बचा हुआ स्पेस है, और शिफ्ट एस बटन दबा के फिर से इसको यहाँ पे अटैच कर दूंगा। फिर से मेरा मास्टर जी पे कैमरा जा रहा है, तो इस बार मुझे बार-बार कैमरा सेट करने की जरूरत नहीं है। ये जो मेरा पहला कैमरा मास्टर जी पे सेट था, इसी को मैं यहाँ से सेलेक्ट करूंगा और ध्यान रहे मेरा जो कर्सर है इसी कैमरे के ऊपर होना चाहिए, कहीं और ले जाएंगे तो ये काम नहीं करेगा। शिफ्ट डी बटन यहाँ पे दबाना है मुझे और ये डुप्लीकेट यहाँ पे कर देगा इसका, और उसको मैं आगे ले जाके जहाँ पे मुझे ये कर्सर या टाइमलाइन मेरी जो है इसको यहाँ पे मैं रख दूंगा। अब ऑटोमेटिकली ये मेरा कैमरा मेरे मास्टर जी पे सेट हो गया। अब आप देखेंगे इसको इस तरीके से,
हाँ बैठिए बैठिए। नमस्ते मास्टर जी। अच्छा तो आप इस होनहार के पिताजी हैं?
तो इस तरीके से मेरा जो कैमरा है ऑटोमेटिकली यहाँ पे चेंज हो रहा है डायलॉग के अकॉर्डिंग। डायलॉग की सेटिंग्स अभी हम कर रहे हैं यहाँ पे। दोबारा से मैं यहाँ पे डायलॉग को के बटन दबा के कट कर देता हूँ, क्योंकि मेरा मास्टर जी का डायलॉग यहाँ पे है। अब मास्टर जी का डायलॉग यहाँ पे ख़त्म हो चुका है, तो इसको मैं यहाँ दोबारा से इसको थोड़ा सा पीछे करूँगा और यहाँ पे कोई साउंड इफेक्ट्स डालना चाहता हूँ तो कोई दूसरा मैं यहाँ पे डाल देता हूँ। इस बार मैं इसको ले लेता हूँ, इसको मैं यहाँ से ड्रैग एंड ड्रॉप करके इस पे ऊपर की तरफ रखूँगा। कहीं भी आप डाल दीजिए, उसको कोई दिक्कत नहीं है, आप इसमें कहीं पे भी रख लीजिए। एन बटन दबा के इसको देख लीजिए कहाँ पे इसमें वेव है इसकी, और इसको यहाँ पे सेट कर दीजिए।
हैं?
डायलॉग के हिसाब से आपका जो कैमरा है वो यहाँ पे सेट होता चला जाएगा ऑटोमेटिकली। तो फिर से मैं इसको शिफ्ट एस बटन दबा के यहाँ पे इससे मैनेज कर लूँगा। और इस बार फिर से ये फादर का डायलॉग है, तो मैं इस बार फिर से फादर का जो कैमरा है इसको यहाँ से सेलेक्ट करूँगा और अपना जो कर्सर जहाँ पे मेरा ये टाइमलाइन आ चुका है इस टाइमलाइन पे शिफ्ट डी बटन दबाऊंगा इस पे लाके, और फिर से मैं यहाँ पे टाइमलाइन पे इस पे सेट कर दूंगा। अब मेरा ये जो कैमरा है ऑटोमेटिकली फादर पे आ गया। देखा आपने, ये या इधर की साइड में ये मेरा मास्टर जी पे है और इसका डायलॉग आते ही ये इसके फादर पे आ जाएगा। तो जैसे ही मैं स्पेस बटन दबाऊंगा
हाँ मास्टर जी। <laughs>
यहाँ पे ये इसका डायलॉग ख़त्म हो गया।
वाह क्या
और यहाँ पे फिर से मैं के बटन दबाऊंगा और मेरा जो डायलॉग है वो दोबारा से यहाँ पे ख़त्म हो जाएगा। साउंड इफेक्ट को दोबारा से मैं यहाँ पे शिफ्ट डी करके इधर की साइड में यूज़ कर देता हूँ इस तरीके से। आगे पीछे जहाँ भी आप यूज़ करना चाहें उसी हिसाब से आप लगा सकते हैं साउंड इफेक्ट्स इसका। फिर से ये मास्टर जी का डायलॉग यहाँ पे मेरा इस जगह पे ये मास्टर जी का डायलॉग आएगा, तो फिर से मैं इसमें कैमरा नंबर वन मास्टर जी वाला जो है कैमरा नंबर वन या मास्टर जी करके आप यहाँ पे इसका नाम चेंज कर सकते हैं, वही नाम आपका यहाँ पे शो करेगा। तो मैं शिफ्ट डी करके आपको यहाँ से दोबारा से इसको डाल लूँगा अपने इस पे लाके, इसको मैं शिफ्ट एस कर देता हूँ यहाँ पे।
वाह क्या होनहार बेटा पैदा किया है आपने। जी थैंक यू मास्टर जी। <laughs>
तो यहाँ पे ये मास्टर जी का डायलॉग ख़त्म हो रहा है। इसको मैं के बटन दबा के इसको पीछे कर देता हूँ इधर की साइड, और फिर से इस बार मैं ये वाला साउंड इफेक्ट इसमें यूज़ कर लेता हूँ।
इस तरीके से। यहाँ पे ये डायलॉग एंड हो चुका है। अब इसमें जहाँ पे भी आपको एक्सप्रेशन या कुछ भी चीज़ रखनी है उसी हिसाब से इसमें थोड़ा सा गैप दे सकते हैं या एक्सप्रेशन को इस्तेमाल कर सकते हैं जहाँ पे भी आपको ज़रूरत पड़ती है। और बाद में भी अगर आपको कहीं पे ज़रूरत पड़ती है तो आपको निराश होने की ज़रूरत नहीं है, आप इसको दोबारा से अपडेट भी कर सकते हैं, इसमें चेंजमेंट कर सकते हैं। एक डायलॉग और मैं इसमें यहाँ पे सेट कर देता हूँ इसका, इसको शिफ्ट एस बटन से यहाँ पे सेट कर दूंगा,
जी थैंक यू मास्टर जी। <laughs> अरे क्या थैंक यू
के बटन दबाऊंगा यहाँ पे, इसको इस तरीके से यहाँ पे सेट कर दूंगा। यहाँ पे फिर से मैं यहाँ पे इसको, आपने देखा कि यहाँ पे मेरा ये फादर का कैमरा मूव होना है, तो मैं फिर से इसमें जो टाइमलाइन मेरा है यहाँ पे फादर को शिफ्ट डी बटन दबा के यहाँ से फादर को यहाँ पे सेट कर दूंगा, तो ये मेरा फादर पे इस पे मूव हो जाएगा।
जी थैंक यू मास्टर जी। <laughs>
तो इस तरीके से मेरे जो कई डायलॉग हैं वो इसमें सेट हो चुके हैं। आप जितने चाहें उतने डायलॉग यहाँ पे सेट कर सकते हैं। मैं फिलहाल के लिए इसको डिलीट कर देता हूँ, ज़्यादा वीडियो इससे लंबी हो जाएगी। जो चीज़ मुझे एक्सप्लेन करनी है वो चीज़ यहाँ पे आपको पता लग गई होगी किस तरीके से आपको डायलॉग यहाँ पे सेट करने हैं। अब आती है इसके लिपसिंग की। आपको लिपसिंग में अब ये किस तरीके से इसकी audio यहाँ पे इस्तेमाल करनी है, आइए देख लेते हैं। लिपसिंग में जब आप audio इस्तेमाल करेंगे तो थोड़ा सा मुझे यहाँ पे इस टाइमलाइन को नीचे करना है और यहाँ पे एक ग्राफ एडिटर है, इसको हल्का सा ऊपर करना है क्योंकि ग्राफ एडिटर की मुझे इसमें ज़रूरत पड़ेगी। अब उसी तरीके से जैसे मैंने आपको बताया था, विंडो को अगर आपको बड़ा करना है तो इसके लिए मैं कंट्रोल के साथ स्पेस बटन दबाऊंगा। आप देख सकते हैं मेरी जो विंडो है यहाँ पे, अगर आपके ये जो audio है वो ज़्यादा बड़ी आपको दिखाई दे रही है तो मैंने आपको पहले ही बता दिया है, आपको दबाना है कंट्रोल के साथ माउस का स्क्रॉल बटन और उससे आप इसको नीचे की तरफ खींचेंगे तो ये छोटी हो जाएगी, ऊपर की तरफ खींचेंगे तो ये बड़ा हो जाएगा। तो मैं छोटा कर देता हूँ इसको थोड़ी देर के लिए यहाँ पे। तो इस तरीके से साउंड इफेक्ट्स अगर आपके बहुत सारे हैं इसमें तो इस तरीके से अपनी विंडो को छोटा कर लीजिए और नीचे वाली को मैं यहाँ पे सेलेक्ट कर दूंगा। इस तरीके से मैंने नीचे वाली यहाँ पे सेलेक्ट कर दी। अब मान लीजिए आपके जो साउंड इफेक्ट्स हैं वो बहुत सारे इसमें है, बैकग्राउंड म्यूजिक वगैरह सारी चीज़ इसमें है। अब मैं चाहता हूं कि ये जो मेरी लाइन है इसके अलावा बाकी सारी चीज़ें मेरी यहाँ पे सेलेक्ट हो जाएं और ये यहाँ पे डीसेलेक्ट हो जाए। तो उसके लिए मैं यहाँ पे एक ऑप्शन है, आपको जाना है सिलेक्शन में और यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलेगा इन्वर्ट सिलेक्शन। इसका शॉर्टकट है कंट्रोल आई। ये शॉर्टकट कभी-कभी चेंज हो जाते हैं तो इसलिए आप यहाँ से आप इसको चेक कर सकते हैं। तो कंट्रोल आई मैं यहाँ पे अगर दबाता हूँ, आप देखेंगे कि इस वाली लाइन को छोड़ के जो मैंने यहाँ पे सिर्फ ये वाली लाइन सेलेक्ट की थी उसको छोड़ के जितने भी यहाँ पे ऊपर की तरफ यहाँ पे audio आपने इस्तेमाल की है वो सब यहाँ पे सेलेक्ट हो जाएगी और ये मेरा डी सेलेक्ट हो जाएगा। अब यहाँ पे मुझे सिंपली दबाना है एच, जो हम हाइड करने के लिए इस्तेमाल करते हैं कैरेक्टर्स को। यहाँ पे एच बटन दबाएंगे तो ये सारे म्यूट हो जाएंगे, यानी कि ये हमारे इस समय थोड़ी देर के लिए मैंने ये म्यूट कर दिए, यानी बंद कर दिए। अब मेरे पास सिर्फ ये डायलॉग डायलॉग बचे हैं। अगर मैं इसको प्ले करूंगा यहाँ पे तो सिर्फ ये डायलॉग्स ही यहाँ पे दिखाई देंगे आपको।
हाँ बैठिए बैठिए।
नमस्ते मास्टर जी।
अब ये जो साउंड इफेक्ट्स हैं ये इसमें नहीं आ रहे हैं, तो म्यूट करने का जो इसमें ऑप्शन है वो स्ट्राइप में आपको मिल जाएगा। लॉक या म्यूट यहाँ पे आप देख सकते हैं। म्यूट अनम्यूट अगर आपको करना है तो ऑल्ट के साथ एच दबाना है, म्यूट अगर आपको करना है तो एच बटन दबा के इसको आप सुनने में इसको थोड़ी देर के लिए यहाँ पे हाइड कर सकते हैं, जैसे हम कैरेक्टर को हाइड करते हैं। अब मेरा सबसे पहला काम है जो मैंने डायलॉग बनाए हैं इसको अब मैं एफ कर्व में कन्वर्ट करूंगा। अब डायरेक्टली कैसे एफ कर्व में यहाँ पे कन्वर्ट करते हैं आइए देख लेते हैं। अब आपने देखा कि मेरा सिर्फ यहाँ पे डायलॉग्स बचे हैं, बाकी सारे मेरे इसमें हाइड हो चुके हैं। तो मैं कंट्रोल के साथ स्पेस बटन दबा देता हूँ और दिखाने के लिए थोड़ा सा मैं कंट्रोल के साथ इसको बड़ा कर देता हूँ ताकि ये आपको ठीक से दिखाई दे। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं सिर्फ मेरे डायलॉग्स बचे हैं, बाकी सब इसमें हाइड हो चुका है। अब ये जो डायलॉग्स हैं इसको अगर मुझे एक्सपोर्ट करना है तो यहाँ आपको रेंडर में जाना है। यहाँ आपको एक ऑप्शन मिलेगा रेंडर audio. यहाँ से आपको जो डायलॉग है उसको दोबारा से जब आप इसको कंप्लीट कर लेंगे Animation, दोबारा से आपको लिपसिंग करने के लिए ये डायलॉग यहाँ से एक्सपोर्ट कर देने हैं। तो एक्सपोर्ट कैसे करने हैं आइए दिखा देता हूँ आपको। जैसे मैं रेंडर audio पे क्लिक करूंगा, यहाँ साइड में आपको एक ऑप्शन दिखाई दे जाएगा जो हमारी audio के लिए बना हुआ है। इसमें एफ एल सी की जगह आप हमेशा इसमें वेव का इस्तेमाल करें। वेव बहुत अच्छी क्वालिटी होती है audio की। फॉर्मेट जो है इसका वही रहने दीजिए जो है। तो जहाँ पे मेरी जो audio थी वहीं पे मैं ये audio को सेव कर लेता हूँ और इसका नाम दे देता हूँ एफ कर्व्स। ये जो audio है ये मैं इसमें लिपसिंग के लिए यहाँ पे इस्तेमाल करने वाला हूँ। तो मैं जैसे इस पे क्लिक करूंगा, थोड़ी देर आपको यहाँ पे वेट करना है। अगर audio बहुत ज़्यादा लंबी है तो हो सकता है वो एक आध मिनट का टाइम ले, लेकिन audio अगर छोटी है तो वो मुश्किल से कुछ ही सेकंड्स में यहाँ पे एक्सपोर्ट हो जाएगी। ये वीडियो की तरह आपका ज़्यादा टाइम नहीं लेती है। एक्सपोर्ट करने से पहले सबसे पहले आपको Blender को हमेशा सेव कर लेना है। अगर आपका कभी-कभी Blender क्रैश भी हो जाता है तो आपकी जो सारी जो भी आपने किया है वो इसमें सेव हो जाएंगे। तो यहाँ पे आपने देखा कि मेरा मास्टर जी वाला audio ऑलरेडी था। अब ये एफ कर्व के नाम से मैंने ये दूसरा audio बना लिया है जो मेरे डायलॉग उसमें Blender में सेट थे। अब वापस से आ चुके हैं हम अपने Blender की स्क्रीन पे। अब ये जो मैंने यहाँ पे म्यूट किए हैं जितने भी, इनको मैं दोबारा से यहाँ पे अनम्यूट करना है। तो सबसे पहले उसी तरीके से सबसे पहले नीचे वाली पट्टी आप सेलेक्ट कर लीजिए और कंट्रोल आई बटन दबाएंगे तो ये ऊपर वाले जितने भी यहाँ पे होंगे ऊपर के, चाहे एक लाइन कितनी भी ऊपर तक हो, ये सारी सेलेक्ट हो जाएगी। और ऑल्ट के साथ एच बटन दबाएंगे तो ये मेरी यहाँ पे अनम्यूट हो जाएगी। या फिर इसको डायरेक्टली आप यहाँ पे स्ट्राइप में जाना है, यहाँ से भी अनम्यूट स्ट्राइप पे आप क्लिक करके इसको अनम्यूट कर सकते हैं। अब आपको कुछ नहीं करना है, सिंपली अपने कैरेक्टर की बॉडी को सेलेक्ट करना है। यहाँ पे शेप की ऑलरेडी आप यहाँ पे बना चुके हैं, टॉकिंग की, टॉकिंग की शेप की आपको यहाँ पे सेलेक्ट करनी है। और इसमें इस बार जो वैल्यू है मेरी, आपको वैल्यू पे ध्यान देना है। वैल्यू हमेशा यहाँ पे जो वैल्यू है इसकी वैल्यू ज़ीरो होनी चाहिए, तो आप ज़ीरो इस पे सेट कर दीजिए अगर ज़ीरो नहीं है तो। और अपना जो कर्सर है इसकी टाइमलाइन को थोड़ा सा मैं ऊपर कर देता हूँ यहाँ पे। इसको सबसे पहले आपको लेने के आना है लेफ्ट साइड में, और यहाँ पे आप ग्राफ देख सकते हैं। कर्सर मेरा हमेशा ये यहाँ पे शिफ्ट के साथ लेफ्ट एरो से यहाँ पे ये आ जाएगा इस तरीके से।
जब आप इसको सेलेक्ट करेंगे तो आप देख सकते हैं अभी ये यहाँ पे bake sound to F curve यहाँ पे ये हाईलाइट नहीं है। इसका रीज़न ये है कि सबसे पहले आपको वैल्यू की एक छोटी सी की फ्रेम यहाँ पे ऐड करनी है। जैसे मैं यहाँ पे टिक करूंगा मेरा जो की फ्रेम है यहाँ पे ऐड हो जाएगा और आप देख सकते हैं यहाँ पे ग्राफ एडिटर में यहाँ पे ये बन चुका है। तो हमेशा डिलीट अगर आपको करना है ये और इसमें और भी आगे की तरफ ऐड करना है यहाँ पे साउंड और इसको डिलीट करना है तो यहाँ से डिलीट करें पहले, उसके बाद दोबारा से इसको एफ कर्व पे आप यहाँ पे चेंज कर सकते हैं। तो अब इस कैरेक्टर के लिए मैं यहाँ पे दोबारा से ये साउंड बेक कर दूंगा। यहाँ पे की पे जाना है, बेक साउंड पे जाना है और फिर से जहाँ पे भी आपकी audio आपने सेव की थी एफ कर्व वाली उस पे जाना है और उसको सेलेक्ट करके यहाँ से bake sound to F curve पे क्लिक करना है। आप देखेंगे कि यहाँ पे जो ग्राफ है वो मेरा आ चुका है। अब आप इसको प्ले करके देखेंगे तो आप देखेंगे जो ऊपर के साउंड इफेक्ट्स हैं वो मेरे इसमें नहीं आएंगे, केवल जो मैंने यहाँ पे डायलॉग्स इसके इस्तेमाल किए हैं वो ही डायलॉग्स पे ये मेरा मुंह चलाएगा। अब आप इसमें एक चीज़ देखेंगे, अगर मैं स्टार्टिंग से प्ले करता हूँ
हाँ बैठिए बैठिए। नमस्ते मास्टर जी।
ऑटोमेटिकली मेरा जो कैमरा है वो यहाँ पे मूव कर गया। अब मेरा जो दूसरा कैरेक्टर है वो स्पीकिंग नहीं कर रहा है, उसका रीज़न ये है मैंने अभी इसमें कोई भी एफ कर्व यूज़ नहीं किया है। तो इसको भी मैं दोबारा से इसको सेलेक्ट करूंगा इसकी बॉडी को और टॉकिंग पे क्लिक करके ज़ीरो पहले यहाँ सेलेक्ट होना चाहिए। टाइमलाइन को लेके आना है शिफ्ट के साथ लेफ्ट एरो से स्टार्टिंग में और फिर से मुझे यहाँ पे सबसे पहले तो एक टिक लगाना है वैल्यू से। जैसे ही मैं टिक लगाऊंगा मेरा एक की फ्रेम बन जाएगा और वाइट कलर का मेरा ये यहाँ पे इसमें आप देख सकते हैं ग्राफ एडिटर में भी वाइट कलर का ये इस तरीके से की फ्रेम बन जाएगा। शिफ्ट के साथ लेफ्ट एरो से मैं इसको यहाँ पे सेट कर दूंगा और उसके बाद में दोबारा से वही काम करना है। अब आपको यहाँ पे Animation पे ध्यान देना है। देखा आपने एक कैरेक्टर के लिए यहाँ पे वैल्यू टॉकिंग यहाँ पे इस्तेमाल की थी, इसके लिए दोबारा से मैं यहाँ पे इसको bake sound to F curve करूँगा और फिर से इसको यहाँ पे क्लिक करूँगा। ये मेरा फादर के लिए ऐड हुआ है तो स्फेयर यहाँ पे आप देख सकते हैं 003। अगर मैं इसको सेलेक्ट करूंगा तो ये मास्टर जी की बॉडी को मुझे यहाँ पे दिखाएगा। तो उसी हिसाब से यहाँ पे ये तो जितने मेरे कैरेक्टर्स होंगे उसके हिसाब से मेरे ग्राफ में ये अलग-अलग कर्व बन चुके हैं स्पीकिंग के लिए। अगर मैं नमपैड का जीरो बटन दबा के कैमरा मोड में चेक करूंगा यहाँ पे तो सिंपली मेरे जो कैरेक्टर हैं बहुत सही तरीके से काम करेंगे।
हाँ बैठिए बैठिए। नमस्ते मास्टर जी। अच्छा तो आप इस होनहार के पिताजी हैं? हाँ मास्टर जी। <laughs> वाह क्या होनहार बेटा पैदा किया है आपने। जी थैंक यू मास्टर जी। <laughs>
ये जो ग्राफ है इसको आप तो सिंपली आपका जो कैरेक्टर है वो यहाँ पे बिल्कुल परफेक्टली काम कर रहा है। लेकिन दिक्कत इसमें कब आती है, जब आपका एक ही कैमरे के अंदर दो कैरेक्टर सेट हो। मान लीजिए अगर मैं यहाँ पे अलग से आपको वीडियो दिखाता हूँ और कैमरे से बाहर आके अगर मैं यहाँ पे प्ले करूंगा इसमें स्टार्टिंग से,
हाँ बैठिए बैठिए। नमस्ते मास्टर जी।
अच्छा तो आप इस होनहार के पिताजी हैं? हाँ मास्टर जी।
यहाँ पे आप देख सकते हैं दोनों कैरेक्टर सारे डायलॉग्स बोल रहे हैं। अगर मैं कैमरा मोड को यहाँ पे शो करूंगा तो ये जो वीडियो एक्सपोर्ट होगी उसमें मुझे ये नहीं शो करेगा कि दोनों कैरेक्टर स्पीकिंग कर रहे हैं, क्योंकि मेरा जो कैमरा है वो ऑटोमेटिकली चेंज हो जाएगा दूसरे कैरेक्टर पे।
हाँ बैठिए बैठिए। नमस्ते मास्टर जी।
इस तरीके से मेरा जो सिंगल सिंगल जो कैरेक्टर है वो सिंगल कैमरे के साथ काम कर रहा है, लेकिन जब मल्टीपल कैरेक्टर्स आ जाते हैं एक ही कैमरे में तब हमें इसकी ज़रूरत पड़ सकती है। तो मैं एक कैमरा और सेट कर देता हूँ यहाँ पे, कैमरा नंबर थ्री। तो फिलहाल मैं यहाँ पे शिफ्ट ए बटन दबाऊंगा और इसको मैं कैमरे में दोनों को इस बार ले लेता हूँ। यहाँ पे कंट्रोल स्पेस बटन दबाऊंगा, कंट्रोल ऑल्ट ज़ीरो बटन दबाऊंगा और ये मेरा कैमरा सेट हो गया। यहाँ पे वी बटन दबा के मैंने दोनों कैरेक्टर्स इसमें सेट कर दिए। कंट्रोल के साथ स्पेस बटन दोबारा से मैं यहाँ पे सेट कर देता हूँ। अगर मुझे कोई साउंड इफेक्ट इसमें ऐड करना है तो सिंपली अपने साउंड इफेक्ट्स पे जाना है और यहाँ से जो भी साउंड इफेक्ट आपको यूज़ करना है उसको सिंपली ड्रैग एंड ड्रॉप उसी तरीके से कर देंगे। यहाँ पे एन बटन दबाऊंगा मैं, यहाँ पे डिस्प्ले फॉर्म से इसका ऑन कर देता हूँ ये। चलिए अब इसमें देख लेते हैं कि अगर हमें लिपसिंग में इंडिविजुअली कैरेक्टर को स्पीक कराना है तो किस तरीके से कराएंगे। जितने भी आपके पास मल्टीपल कैरेक्टर्स हैं सभी के लिए ये टॉकिंग हम यहाँ से बंद कर देंगे। लेकिन एक चीज़ आपको ध्यान रखनी है, इसको यहाँ से म्यूट करते समय ये जो आपका की फ्रेम, आपने पहला जो की फ्रेम बनाया था इससे आपका थोड़ा सा आगे आपको रखना है। कहीं पे भी आप इसको रखिएगा, इसके ऊपर अगर आप इसको रख देंगे तो ये इसको ओवरराइट कर देगा और आपको दिक्कत हो सकती है। तो इसके लिए मैं यहाँ से इसको कहीं पे भी थोड़ा सा आगे की तरफ खिसकाऊंगा और इसको इसकी टॉकिंग जो है यहाँ पे मैं इसको टिक को यहाँ पे हटाऊंगा और यहाँ पे आई बटन दबाऊंगा तो आप देखेंगे एक छोटा सा की फ्रेम यहाँ पे बन जाएगा। इधर की साइड टाइमलाइन में भी आप देख सकते हैं यहाँ पे एक छोटा सा की फ्रेम बन चुका है। और अब आप इसको यहाँ पे थोड़ा सा चेक कर लीजिए आगे लाके,
हाँ बैठिए बैठिए।
देख सकते हैं आप ये वाला कैरेक्टर स्पीकिंग कर रहा है, ये मेरा यहाँ पे इसका बंद हो चुका है। और जैसे ही मैंने ये यहाँ पे आई बटन दबाया इसमें एक छोटा सा की फ्रेम बना और इसके साथ में यहाँ पे आप देख सकते हैं म्यूट का एक छोटा सा ऑप्शन बनके मेरे सामने आ चुका है। इसी तरीके से मैं इस वाले कैरेक्टर को यहाँ पे सेलेक्ट करूंगा, इसको थोड़ा सा टाइमलाइन को थोड़ा सा आगे लाके यहीं स्टार्टिंग से ही दोबारा से मैं इसको यहाँ पे टिक करूंगा। और एक चीज़ आपको यहाँ पे नोटिस करनी है, जैसे ही मैं यहाँ पे टिक करूंगा हमेशा आपका जो टिक का जो आइकन है, हमेशा आपका जो कर्सर है वो इसके ऊपर होना चाहिए। और जैसे ही आप इसमें आई बटन दबाएंगे ये हल्का सा येलो हो जाएगा, यानी कि मेरी जो की फ्रेम है वो यहाँ पे जनरेट हो चुका है। और म्यूट यहाँ पे लिखा आ जाएगा, आप देख सकते हैं कर्सर पे म्यूट लिखा आ गया, यानी कि मेरा जो म्यूट का एक यहाँ पे Animation है वो बन चुका है। अब मैं यहाँ पे अगर इसको प्ले करके दिखाऊंगा तो आप देखेंगे दोनों में से कोई सा भी कैरेक्टर मेरा यहाँ पे स्पीकिंग नहीं करेगा।
हाँ बैठिए बैठिए।
नमस्ते मास्टर जी।
आपने देखा किस तरीके से अब ये मेरे कैरेक्टर इसमें म्यूट हो गए। ये आपको इजीली बता देगा कि डायलॉग कहाँ से कहाँ तक है। तो यहाँ पे आपका पहला डायलॉग है, इसमें आपको यहाँ पे रखना है इसको कर्सर को, और इसमें मास्टर जी स्पीकिंग कर रहे हैं। मास्टर जी वाला जो बॉडी है उसको सेलेक्ट करना है और इसमें यहाँ पे लाके दोबारा से आपको टॉकिंग पे जाना है और इस टॉकिंग पे आपको इसमें टिक कर देना है। जैसे ही आप इसमें टिक करेंगे ये हल्का सा ऑरेंज हो जाएगा और दोबारा से आपको इसमें आई बटन दबाना है तो ये फिर से एक हल्का सा येलो हो जाएगा। इसका मतलब हमारा जो दूसरा की फ्रेम है वो मेरा ग्राफ पे इस बार बन चुका है। आप देख सकते हैं यहाँ पे एक नया की फ्रेम मेरा ग्राफ पे यहाँ पे बन चुका है, यानी स्पीकिंग अब ये दोबारा से यहाँ पे करने लगा है। तो जब आप म्यूट करेंगे तो ये हमारा दूसरी जो लाइन बन रही है वो म्यूट की बन रही है इसमें, और ये जो मेरी जो लाइन है ये मेरी स्पीकिंग की बन रही है। तो ये आपको बता देगी कि यहाँ पे जब ये इस लाइन पे ये की फ्रेम बनेगा तो इसका मतलब ये मेरा स्पीकिंग करने लगा है, और इस लाइन पे बनेगा तो ये मेरा यहाँ से म्यूट कर हो जाएगा। वापस से जैसे मैं इसको प्ले करूंगा
हाँ बैठिए बैठिए।
और अगर मैं दूसरे कैरेक्टर को यहाँ पे आपको दिखाऊंगा इस तरीके से, तो ये मेरा अब शांत हो जाएगा और ये वाला स्पीकिंग करेगा।
हाँ बैठिए बैठिए।
इस तरीके से आप इसमें किसी भी कैरेक्टर को म्यूट करा सकते हैं। अब मुझे इस वाले कैरेक्टर को यहाँ पे दोबारा से म्यूट कर देना है, यानी इसका जो डायलॉग है वो खत्म हो गया है। तो फिर से मैं यहाँ पे टिक करूंगा और फिर से अपना आई बटन दबा दूंगा इसमें, तो आप देखेंगे दोबारा से ये म्यूट वाला जो मेरा लाइन है दोबारा से यहाँ से बन गई, यानी ये अब मेरा ये लाइन म्यूट वाला जो की फ्रेम है जनरेट हो गया है इसमें। और यहाँ पे मुझे दूसरी बॉडी सेलेक्ट करनी है और अब मुझे यहाँ पे थोड़ा सा जहाँ पे इसका डायलॉग है वहाँ पे लाके इस बार मेरे को इस वाले कैरेक्टर का जो वॉइस है वो लेके आना है। तो दोबारा से मैं यहाँ पे टॉकिंग पे टिक कर दूंगा और मेरा जो माउस का कर्सर है वो इसी पे होना चाहिए। आई बटन दबाऊंगा मैं यहाँ से। आई बटन दबाते ही मेरा ये हल्का सा येलो हो जाएगा और मेरा एक की फ्रेम बनेगा जो इस बार स्पीकिंग का की फ्रेम बना है स्पीकिंग वाली लाइन पे। इस बार मेरा ये स्पीकिंग करने लगेगा।
नमस्ते मास्टर जी।
तो इस तरीके से आप इसमें किसी भी कैरेक्टर को स्पीकिंग करा सकते हैं जहां पे चाहें वहां पे। फिर से मेरा ये डायलॉग दूसरा मास्टर जी का स्टार्ट हो गया, तो मैं अब यहाँ पे इसको बंद कर दूंगा, फिर से टिक करूंगा, आई बटन दबाऊंगा और ये मेरा यहाँ पे दूसरा की फ्रेम बन चुका है ऊपर म्यूट का, यानी कि ये मेरी म्यूट वाली लाइन दोबारा से स्टार्ट हो गई। अब फिर से मैं यहाँ पे दबाऊंगा अपना स्पेस बटन।
अच्छा तो आप इस होनहार के पिताजी हैं?
तो फिर से मुझे अगर मास्टर जी को स्पीकिंग कराना है तो मैं दोबारा से मास्टर जी की बॉडी को सेलेक्ट करूंगा। हमेशा आपको बॉडी सेलेक्ट होना चाहिए, यहाँ पे ध्यान रखना है। और इसको मैं यहाँ पे टिक करूंगा और आई बटन दबा दूंगा तो मेरा ये मास्टर जी
अच्छा तो आप इस होनहार के पिताजी हैं?
इस तरीके से स्पीकिंग करने के लिए दोबारा से टिक करके मैं इस पर आई बटन दबाऊंगा तो ये मेरा यहाँ पे खत्म होके म्यूट हो जाएगा। तो इस तरीके से आप जहाँ चाहें वहाँ पे इसको स्पीक करा सकते हैं, जहाँ चाहें इसको म्यूट कर सकते हैं। तो चलिए इसको मैं एक बार प्ले करके दिखा देता हूँ आपको।
हाँ बैठिए बैठिए। नमस्ते मास्टर जी।
अच्छा तो आप इस होनहार के पिताजी हैं? हाँ मास्टर जी। <laughs> वाह, क्या होनहार बेटा पैदा किया है आपने।
दिखाई नहीं दे रहे हैं इसकी लिपसिंग क्योंकि मैंने ये डायलॉग्स केवल यहाँ कैमरा नंबर टू तक ही सेट किए थे। तो बेस्ट तरीका ये है कि आप इसको केवल वहीं पे जाके इसकी लिपसिंग सेट करें जहाँ पे ये दोनों के दोनों यहाँ पे कैमरे में आ रहे हों। अब जैसे कैमरा नंबर थ्री में ये दोनों आ रहे हैं तो केवल यहाँ पे इन दोनों की लिपसिंग सेट कर दें बोलने की, तो आपका ये काम आसान हो जाएगा, नहीं तो आपको यहाँ पे स्टार्टिंग से लेके लास्ट तक पूरी मेहनत करनी पड़ेगी। तो मैं इस वाले कैरेक्टर को यहाँ से सेलेक्ट करूंगा, जितनी भी मैंने इसमें की फ्रेम ऐड किए हैं सबको मैं यहाँ से डिलीट कर देता हूँ फिलहाल के लिए। इसी तरीके से इस वाले को सेलेक्ट करूंगा और इसके लिए जो मैंने की फ्रेम ऐड किए थे वो भी यहाँ से मैं डिलीट मार देता हूँ। और मैंने ये स्टार्टिंग में जो अपना म्यूट कर दिया था इसको मैं दोबारा से टिक कर देता हूँ और अपना जो कैरेक्टर है इसको भी मैं यहाँ से टिक कर दूंगा, तो ये अब मेरा ठीक से स्पीकिंग करेंगे दोनों एक साथ।
हाँ बैठिए बैठिए।
लेकिन जब मैं कैमरा व्यू देखूंगा इसका तो ये अलग-अलग स्पीकिंग करेंगे, यानी कैमरे के हिसाब से वो और आपकी वीडियो में आते चले जाएंगे।
हाँ बैठिए बैठिए। नमस्ते मास्टर जी। अच्छा तो आप इस होनहार के पिताजी हैं? हाँ मास्टर जी। <laughs>
तो इस तरीके से आप इसको ऐसे के ऐसे ही रहने दीजिए। मान लीजिए मैंने कैमरा नंबर थ्री यहाँ पे सेट किया है और दोनों को यहाँ पे इसमें बोलना है, तब आप यहाँ पे सेटिंग कर सकते हैं इसकी। सबसे पहले तो अगर आपको यहाँ पे audio और भी ऐड करनी है तो आप यहाँ पे खींच के इसकी audio को, अगर ये जो इसमें साइड में दिख रहा है इसको सेलेक्ट करेंगे और यहाँ पे आपको एक छोटी सी पट्टी दिखाई देगी हल्की सी, इसको आप क्लिक करेंगे तो ये पट्टी यहाँ पे सेलेक्टेड हो जाएगी। अब इस पट्टी को पकड़ के खींचेंगे तो आपने जो भी audio इसमें से डिलीट कर दी है वो ऑटोमेटिकली इसमें आगे की तरफ आ जाएगी। अब कैमरा नंबर थ्री के बाद मैं चाहता हूँ कि दोनों कैरेक्टर एक ही इसमें सीन में आए।
अरे क्या थैंक यू, और ये बात बात पे क्या ही, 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 ही लगा रखा है।
अब इसमें आप देख सकते हैं कि जो भी मैंने इसमें एक्स्ट्रा यहाँ पे audio आगे की तरफ बढ़ाई है वो इसमें स्पीकिंग नहीं कर रही है।
अरे वो तो
इसका रीज़न ये है कि मैंने अभी ये जो एफ कर्व बनाया था उसका कैमरा नंबर टू के लिए मैंने यहाँ पे ये एफ कर्व बनाया था। यहाँ के बाद में जो audio है वो अब इसमें एफ कर्व में मौजूद नहीं है और यहाँ पे आप देख सकते हैं जो मेरा एफ कर्व है इसके बाद में ये यहाँ पे प्लेन है, इस वजह से ये स्पीकिंग नहीं कर रहे हैं। या इसको भी मैं इसके साथ में लेना चाहता हूँ तो सिंपली उसी तरीके से मैं इस कंट्रोल स्पेस के साथ इसको बड़ा करूंगा। यहाँ पे पट्टी जो है इसको मैं यहाँ से सेलेक्ट करूंगा, कंट्रोल आई बटन दबाऊंगा, उसी तरीके से एच बटन दबा के सबसे पहले मैं इसको म्यूट कर देता हूँ यहाँ पे और कंट्रोल स्पेस से ये मेरा इस तरीके से आप देख सकते हैं किस तरीके से मेरा ये ऊपर वाला म्यूट हो चुका है। फिर से मुझे कुछ नहीं करना है, यहाँ पे जाना है रेंडर पे और रेंडर पे दोबारा से रेंडर audio कर देना है। अब उसी जो एफ कर्व्स है वहां पे मुझे इसको सेलेक्ट करना है, इसी को मैं यहाँ पे रिप्लेस कर सकता हूँ या अलग से भी कोई दूसरा नाम दे के सेव कर सकता हूँ। मैं फिलहाल इसको यहाँ से रिप्लेस कर देता हूँ।
यहाँ पे आप देख सकते हैं आप मेरा जो कर्सर है वो थोड़ा सा इसमें आपने देखा कितनी जल्दी उसने यहाँ फटाक से audio को यहाँ पे एक्सपोर्ट कर दिया। अब मुझे अगर इसकी स्पीकिंग को दोबारा से अपडेट करना है तो हमेशा जो मेरा ग्राफ है उसको सबसे पहले आपको यहाँ से डिलीट करना है और डिलीट करने से पहले बॉडी को सेलेक्ट करेंगे यहाँ पे। और बॉडी को सेलेक्ट करने के बाद मैंने जैसे आपको बताया था यहाँ पे ये सेलेक्ट या डीसेलेक्ट इस तरीके से आप इसको कर सकते हैं। तो फिलहाल मैं इसको यहाँ पे वैल्यू को टॉकिंग को सेलेक्ट करूंगा और यहाँ पे डिलीट कर दूंगा। इसी तरीके से मैं इसको सेलेक्ट करूंगा यहाँ पे और इसकी जो माउस का जो कर्सर है वो इस पे ही होना चाहिए और इसको यहाँ से डिलीट कर दूंगा। इसके माउथ की लिपसिंग करानी है, उसको सेलेक्ट करना है बॉडी को, कैरेक्टर को, और शिफ्ट के साथ लेफ्ट से इसको टाइमलाइन को स्टार्टिंग में लाना है और सबसे पहला एक मेरे को टिक मारना है वैल्यू के लिए। आपने देखा किस तरीके से वैल्यू पर टिक करते ही इसका ये यहाँ पे की फ्रेम जनरेट हो गया और अब मेरा ये यहाँ पे bake sound to F curve highlight हो जाएगा, नहीं तो ये मेरा हाईलाइट नहीं होता है। इसको सिंपली मुझे जाना है, दोबारा से मैं इस पर डबल क्लिक कर दूंगा यहाँ पे, या फिर सिंपली क्लिक करके वहाँ से बेक साउंड कर दूंगा। तो ये मेरा देखा आपने किस तरीके से जो मेरा ग्राफ है वो अब आगे बढ़ चुका है इसमें, और स्पीकिंग ये मेरा आगे की तरफ यहाँ पे करेगा। अब जिस तरीके से आपने इसमें एफ कर्व यूज़ किया उसी तरीके से आप इसको सेलेक्ट कर लीजिए, दोबारा से शिफ्ट से लेफ्ट एरो से लेके आइए, वैल्यू को टिक लगाइए पहले एक। अब मैं पहले मैं आपको दिखा देता हूँ यहाँ पे, अगर मैं टिक नहीं लगाऊंगा तो ये मेरा हाईलाइट नहीं होगा। तो पहला टिक आपको वैल्यू का लगाना है। टॉकिंग यहाँ से सेलेक्टेड होना चाहिए, हमेशा ध्यान रखना है। और की से bake sound of F curve से दोबारा से मैं इसको यहाँ पे क्लिक करूँगा तो ये अपडेट हो जाएगा। दोबारा से मैं इसको म्यूट से हटाना चाहता हूं तो ए बटन दबा दीजिए, पूरे को सेलेक्ट कर लीजिए इसमें ए बटन से, और ऑल्ट एच बटन दबाएंगे तो ये सारे अनम्यूट हो जाएंगे। अगर मैं इसमें कैमरा व्यू देखूंगा तो ज़ीरो बटन दबाऊंगा तो आप देखेंगे कि इसमें जो कैमरा व्यू है वो ऑटोमेटिकली यहाँ पे मूव हो रहा है।
थैंक यू मास्टर जी। <laughs> अरे क्या थैंक यू, और ये बात बात
यहाँ पे ये दोनों स्पीकिंग कर रहे हैं तो मैं सिंपली सबसे पहले अपना जो कर्सर है वो यहाँ पे लेके आऊँगा इसमें, और केवल इस कैमरे के लिए मैं यहाँ पे सेट कर दूंगा। बाकी के जितने भी कैमरे हैं उसमें मेरा जो दूसरा कैरेक्टर है वो ऑटोमेटिकली हाइड हो जाता है, इसलिए मुझे नहीं दिखाई देता। तो उसमें मुझे बार-बार इसको चेंज करने की ज़रूरत नहीं है। जहाँ पे आपको ज़रूरत होती है वहाँ पे आपको इसकी स्पीकिंग को मैनेज कर देना है। यहाँ पे मेरे दोनों कैरेक्टर आ रहे हैं, इस वजह से मुझे ये मैनेज करनी पड़ेगी। पहला डायलॉग इसमें मास्टर जी का है।
अरे क्या थैंक यू, और ये बात बात पे क्या ही, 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 ही लगा रखा है। अरे वो
तो यहाँ से मैं मास्टर जी का जो की फ्रेम है इसको यहाँ पे सेट करूँगा इस जगह पे, और सबसे पहले मैं इधर की साइड लाऊंगा इसको। तो सबसे पहले मुझे मास्टर जी का जो माउथ है वो यहाँ पे अगर ऑन रखना है और इसका म्यूट करना है। इसका अगर माउथ मुझे बंद कराना है बीच में से तो उसके लिए सबसे पहले आपको क्या करना है, आपने देखा कि यहाँ पे मेरा ये स्पीकिंग कर रहा था, तो इसकी जो स्पीकिंग है वो यहाँ पे ऑन है, तो आई बटन दबा के सबसे पहले इसके लिए की फ्रेम बना दीजिए यहाँ पे, और इसको थोड़ा सा आगे की तरफ ले जाएंगे और इस बार इसको टिक करके आई बटन दबा देंगे तो ये मेरा यहाँ पे म्यूट हो जाएगा इस तरीके से।
अरे क्या thank you.
इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है कि यहाँ पे मैंने दो की फ्रेम बनाए हैं। माउथ की लिपसिंग अगर आप बीच में से कर रहे हैं तो सबसे पहले मैंने इसमें टिक किया ताकि यहाँ तक की जो इसकी audio है वो यहाँ पे सेव हो जाए। तो ये मेरी audio इसने स्पीकिंग के लिए सेव कर दिया। अब डायरेक्टली अगर आप इसको यहाँ पे बंद कर देंगे तो ये जितना भी ये यहाँ तक स्पीकिंग कर रहा था वो सब बंद हो जाएगा। तो इस चीज़ का आपको विशेष ध्यान रखना है। सबसे पहले आपको वहाँ पे एक टिक बनाना है अपना स्पीकिंग के ऊपर, उसके बाद इसको यहाँ पे म्यूट करना है। तो अब मेरा जो कैरेक्टर है वो यहाँ पे मास्टर जी बोलेंगे और ये बंद हो जाएगा।
अरे क्या thank you, और ये बात बात पे क्या ही ही ही, ही लगा रखा है।
अब यहाँ पे वापस से उसी का डायलॉग आ गया यहाँ पे इसके फादर का। तो सबसे पहले मैं फादर के लिए यहाँ पे सेलेक्ट किया हुआ है, तो फादर के डायलॉग्स जहाँ जहाँ पे मैं वहाँ पे सेट कर देता हूँ। फिर से मैं इसको टिक मारूंगा, आई बटन दबाऊंगा, ये मेरा यहाँ पे म्यूट हो जाएगा।
अरे वो तो
इसको यहाँ पे मैं कर्सर लाऊंगा, फिर से आई बटन दबाऊंगा यहाँ पे, इस पे टिक करके, और इतने बीच का ये मेरा इस तरीके से म्यूट हो जाएगा।
तुम तो बीच में बोलना ही मत।
इस तरीके से मेरा ये यहाँ पे फादर का हो गया। अब दोबारा से मैं यहाँ पे लाऊंगा और इस बार मैं इसके सारे के सारे मास्टर जी के जो डायलॉग हैं उनको यहाँ पे सेट कर देता हूँ। मास्टर जी की बॉडी को आप सेलेक्ट कीजिए यहाँ से। आपका जो कर्सर है वो दोनों का कर्सर आप यहाँ पे ध्यान रखिए कौन सा कर्सर यहाँ पे काम कर रहा है। सबसे पहले मुझे इसके स्पीकिंग पे एक यहाँ पे की फ्रेम बनाना है। अगर आप इसमें डायरेक्टली यहाँ पे टिक कर देंगे तो इसके यहाँ तक की जितनी भी स्पीकिंग हुई है सब बंद हो जाएगी। आई बटन दबाना है और स्पीकिंग मेरा यहाँ पे सेव हो गया ये इस तरीके से। अब इसको म्यूट कराना है तो हल्का सा एक फ्रेम आगे लीजिए इसमें। अब इस पे टिक करके इसकी म्यूट कराएंगे और आई बटन दबाएंगे तो इस तरीके से ये म्यूट की लाइन यहाँ पे ये जनरेट हो जाएगी।
अरे क्या thank you.
तो म्यूट अभी मुझे नहीं कराना तो मैं इसको कंट्रोल जेड कर देता हूँ यहाँ पे। अभी ये मेरा स्पीकिंग ही कर रहा है यहाँ पे।
अरे क्या thank you, और ये बात बात पे क्या ही ही ही, ही लगा रखा है।
यहाँ पे आके ये मेरा इसमें म्यूट कर, करना है इसको। इस जगह पे मैं इसको म्यूट करूँगा, यहाँ पे टॉकिंग पे दबाऊंगा इस पे और आई बटन दबा दूंगा और इस तरीके से ये मेरा म्यूट हो गया यहाँ पे।
अरे वो तुम
अब ये मेरा फादर का डायलॉग है।
तो बीच में बोलना ही
डायलॉग आप यहाँ से देखेंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा।
वो
यहाँ से मेरा ये फादर का डायलॉग स्टार्ट हो रहा है। अब इसमें जो फादर का डायलॉग है यहाँ से ये
अरे वो तुम तो तुम तुम तो तुम
यहाँ से ये दोबारा से इसका डायलॉग स्टार्ट हो गया। दोबारा से मैं इसमें टिक करूंगा और आई बटन दबा दूंगा इसमें। अब ये मेरा स्पीकिंग करने लगेगा। वापस से ये इसी पे बन जाता है की फ्रेम, तो ये स्पीकिंग करेगा।
तुम तो बीच में बोलना ही मत।
यहाँ पे आके ये मेरा खत्म हो गया। तो अब मैं इसमें थोड़ा सा पीछे की तरफ से आपको दिखाऊंगा कैमरा व्यू में।
जी थैंक यू मास्टर जी। <laughs> अरे क्या thank you, और ये बात बात पे क्या ही ही ही, ही लगा रखा है। अरे वो तुम तो बीच में बोलना ही मत।
इस तरीके से आप इसमें सेट कर सकते हैं इसको। ये जो कैमरा व्यू में दिख रहा है यही आपका वीडियो में एक्सपोर्ट होने वाला है, इसका एडवांटेज आप इसमें ले सकते हैं। अब आइए इसमें थोड़ा सा एक्सप्रेशन देख लेते हैं, एक्सप्रेशन हमें किस तरीके से इसमें इस्तेमाल करने हैं। एक्सप्रेशन अगर आपको इस्तेमाल करने हैं तो सिंपली मैं मान लीजिए इसमें जो लास्ट डायलॉग किसका है,
तुम तो बीच में बोलना ही मत।
अब ये यहाँ पे मास्टर जी ने इसको बोला कि तुम तो बीच में बोलना ही मत, तो यहाँ पे मैं एक साउंड इफेक्ट लगा देता हूँ इसमें इस तरीके से। इस कैमरा नंबर टू में मैंने ये फादर लिया था, शिफ्ट डी करके मैं इसको कैमरे को इसके फादर पे लेके आऊंगा और इसमें इसका जो एक्सप्रेशन है उसको यहाँ पे सेव करूंगा। तो एक्सप्रेशन सेव करना बहुत ही आसान है। फादर को मैं यहाँ से सेलेक्ट करूंगा, इसमें आप देख सकते हैं स्केयर्ड का एक एक्सप्रेशन है, इसको मुझे अगर यहाँ पे यूज करना है और जो भी हम यहाँ पे शेप की बनाते हैं उसको अगर हम डायरेक्टली देखना चाहते हैं तो यहाँ पे एक ऑप्शन आपको मिल जाएगा, इस पर क्लिक करके आप देख सकते हैं कि उसका जो चेहरा है वो किस टाइप का है। ये यहाँ पे लॉक कर देगा इसको, इसको हटा के आप देख सकते हैं कि जो नॉर्मल क्या है आपकी वैल्यू, और यहाँ से हम इस जो वैल्यू है उसको धीरे से एनिमेट कर सकते हैं। सबसे पहले मैं इसको कैमरे के बिल्कुल स्टार्टिंग में लेके आता हूँ, जहाँ पे ये थोड़ा सा इसको दिखाएगा किस तरीके से इसने अपने चेहरे को यहाँ पे चेंज किया है। तो इसमें जो आपका ग्राफ एडिटर है इसको हमेशा आपको ध्यान में रखना है। यहाँ पे आप देख सकते हैं जैसे ही मैं इसमें वैल्यू पे टिक करूंगा यहाँ पे मेरा एक नया एक्सप्रेशन बन जाएगा वैल्यू के स्केयर्ड के नाम से। अब इसमें थोड़ा सा मैं कर्सर को आगे लाऊंगा और इसकी जो वैल्यू है इसको यहाँ पे फुल कर दूंगा और इसको दोबारा से टिक कर दूंगा, तो ये मेरा यहाँ पे इस तरीके से इसका एक्सप्रेशन चेंज हो जाएगा। अब मैं कैमरा व्यू में आऊँगा वापस और दोबारा से मैं इसको प्ले करूंगा यहाँ पे।
है अरे वो तुम तो बीच में बोलना ही मत।
इसको थोड़ा सा मैं बड़ा करके दिखा देता हूँ आपको।
अरे क्या थैंक यू, और ये बात बात पे क्या ही ही ही, ही लगा रखा है। अरे वो तुम तो बीच में बोलना ही मत।
तो इस तरीके से आप इसमें एक्सप्रेशन दे सकते हैं बीच-बीच में। दोबारा से मैं वैल्यू को यहाँ पे टिक कर दूंगा इसमें, तो ये जो स्केयर्ड वाला जो हमारा animation है वो कंप्लीट हो जाएगा। थोड़ा सा आगे लाके इसको वापस से मैं इसको ज़ीरो पे लाके दोबारा से टिक कर दूंगा, तो ये animation इसका वापस चेंज हो जाएगा। दोबारा से मैं प्ले करके दिखा देता हूँ आपको यहाँ पे। इस तरीके से आप कैरेक्टर के अलग-अलग एक्सप्रेशन बीच-बीच में इस्तेमाल कर सकते हैं साउंड इफेक्ट्स के साथ। अगर कुछ भी चीज़ इसमें आपको समझ में नहीं आती है तो कमेंट में ज़रूर बताइएगा, उसके लिए मैं अलग से कोई नई वीडियो में उसको एक्सप्लेन करूंगा। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए good bye.
If you like this video, please like, share, and subscribe.